आज हम आलू की फसल में सिंचाई के महत्व और उसकी सिंचाई कब कब और कैसे करनी चाहिए के बारे में विस्तार से बताएँगे। नालियों की लंबाई सिंचाई के साधन के अनुसार बड़ी या छोटी रखना चाहिए, लेकिन हर स्थिति में नालियों का समतल होना सही और अच्छी सिंचाई को सुनिश्चित करेगा। नालियों को ऐसे बनाएँ कि सिंचाई के समय उसमें पानी एक छोर से दूसरे छोर तक समान रूप से लगे। सिंचाई करते समय हमें यह ध्यान देना चाहिए कि नालियों में पानी उसके ऊंचाई के दो तिहाई भाग तक हो।
कई बार ऐसा होता है कि किसान के पास जो सिंचाई का साधन है, वो ऐसा होता है कि दो हॉर्स पावर का मोटर है या उससे ज़्यादा हॉर्स पावर का मोटर है तो उससे पानी बहुत तेज़ी की गति से निकलता है और नालियों में एकदम से भर जाता है। ऐसी स्थिति होने पर आपको तीन चार नालियों में एक साथ खोलकर हल्की हल्की सिंचाई करने का प्रयास कर सकते हैं।
आलू की फसल में सिंचाई को सही तरीके से और सही समय से करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत तब होती है जब आलू में कंद बनना शुरू होते हैं। इस अवस्था में फसल को बहुत हल्की लेकिन बार-बार सिंचाई करनी चाहिए। ऐसा करने से छोटे-छोटे कंदों की संख्या कम होती है और ज़्यादातर आलू समान आकार के बनते हैं। यह अवस्था बुआई के करीब 40 से 50 दिनों पर आती है। आलू के कंदों का बनना जड़ों से लगे हुए बहुत छोटे-छोटे सरसों के दाने जैसे सफेद कंदों के रूप में देखा जा सकता है। इस अवस्था में नालियों में पानी सिर्फ आधा ही भरे और जरूरत के अनुसार 5 से 7 दिन बाद फिर सिंचाई करें। कंदों की बनने की ये प्रक्रिया लगभग एक माह तक चलती है। पहली और अंतिम सिंचाई को छोड़कर हर सिंचाई में पानी के साथ 20 डेसिमल खेत में 30 लीटर ताजा बनाया हुआ जीवामृत नाली में मिलाकर जरूर डालें। इसे डालने के लिए एक प्लास्टिक के केन या मिट्टी के घड़े में एक बारीक छेद कर उसे सिंचाई के नाली में इस तरह रखें कि जीवामृत का घोल धीरे-धीरे सिंचाई के पानी के साथ मिलकर खेत में पहुँच जाए।
आलू की फसल में अंतिम सिंचाई फसल उखाड़ने से 10 से 15 दिन पहले के करीब बंद कर देनी चाहिए। ये अवस्था आमतौर पर जो आलू की वैरायटी लगाई जाती है उसमें 100 से 110 दिन के आसपास आ जाती है।
ऐसा करने से आलू के कंदों का छिलका कठोर हो जाता है और उखाड़ते समय उनके छिलकर खराब होने का डर कम होता है। आलू के भंडारण में भी इससे सुविधा होती है और आलू को लंबे समय तक रखा जा सकता है। कुछ किसान आलू उखाड़ने में सुविधा हो इसलिए मिट्टी को नरम करने के लिए खुदाई से ठीक पहले सिंचाई कर देते हैं। यह प्रक्रिया ठीक नहीं है। इससे आलू के कंद ठीक से नहीं बन पाते हैं और आगे चलकर आलू के सड़ने का खतरा होता है। इस प्रकार आप भी अपने आलू के फसल को समय पर और जरूरत के हिसाब से सिंचाई कर इसके उपज को बढ़ा सकते हैं।